क्या होगा यदि आप भविष्य देख सकते हैं? गैजेट्स का भविष्य जो है, एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें जहां प्रौद्योगिकी ने हमारी वर्तमान समझ से परे छलांग लगाई है। एक ऐसी दुनिया जहां गैजेट्स की तेजी से प्रगति से विज्ञान कथा और वास्तविकता के बीच की रेखा धुंधली हो जाती है। हमारे घरों से हमारे कार्यस्थलों तक ये भविष्यवादी उपकरण हमारे जीने के तरीके को फिर से परिभाषित करने के लिए तैयार हैं। और खेलो, तकनीकी नवाचार की गति लुभावनी है और ये दुनिया को फिर से आकार दे रही है जैसा कि हम जानते हैं। में वीडियो आप कुछ सबसे आशाजनक गैजेट्स की खोज करेंगे जो फिर से परिभाषित करने की उम्मीद कर रहे हैं। अपने स्वयं के निजी सहायक होने की कल्पना करें, लेकिन मानव कारक के बिना। एआई संचालित व्यक्तिगत सहायकों की दुनिया में आपका स्वागत है, एक ऐसा क्षेत्र जहां प्रौद्योगिकी सुविधा प्रदान करती है। ये सिर्फ आपके साधारण गैजेट नहीं है, वे आपके जीवन को सरल बनाने के लिए डिजाइन किए गए उन्नत सिस्टम हैं। अपने व्यस्त कार्यक्रम के प्रबंधन से लेकर स्मार्ट होम उपकरणों को नियंत्रित करने तक ये सहायक यहाँ हैं। आपके दिन प्रतिदिन के कार्यों को हवा चलती है। एआई संचालित व्यक्तिगत सहायकों की अवधारणा अब एक दूर का भविष्य का सपना नहीं है, ये यहाँ है। अब ये उपकरण वास्तविक समय में आपके आदेशों को समझने और जवाब देने में सक्षम हैं। वे अनुस्मारक सेट कर सकते हैं, अपना पसंदीदा संगीत चला सकते हैं, आपको मौसम अपडेट दे सकते हैं और यहाँ तक कि आपको ऑर्डर करने में भी मदद कर सकते हैं। पसंदीदा पिज्जा, गूगल, अमेज़न और एप्पल जैसी कंपनियां इस क्षेत्र में अग्रणी हैं, जिनमें से प्रत्येक अपने अद्वितीय के साथ है। गूगल असिस्टेंट, अमेज़न का अलेक्सा और एप्पल का सिरी इन क्रांतिकारी के कुछ उदाहरण हैं। ये तकनीकी दिग्गज लगातार अपने एआई एल्गोरिदम को विकसित और परिष्कृत कर रहे हैं ताकि उन्हें और अधिक बनाया जा सके, अधिक उत्तरदायी और पहले से कहीं अधिक वैयक्तिकृत। लेकिन गलत मत बनो, ये व्यक्तिगत सहायक सिर्फ नवीनता नहीं है, वे कदम हैं एक ऐसे भविष्य के लिए जहां प्रौद्योगिकी हमारे जीवन में मूल रूप से एकीकृत है। वे एक के अग्रदूत हैं जहां हम न केवल प्रौद्योगिकी के साथ बातचीत करेंगे, बल्कि हमारे परिसर को नेविगेट करने में हमारी मदद करने के लिए इस पर भरोसा करेंगे। एआई संचालित व्यक्तिगत सहायक एक क्रांति की शुरुआत है कि हम कैसे बातचीत करते हैं। क्या होगा यदि आपका टैबलेट स्मार्टफोन में फोल्ड हो सकता है और इसके विपरीत? इसे चित्रित करें, एक ऐसी दुनिया जहां आपका डिवाइस उतना ही लचीला है जितना आप हैं, आपकी आवश्यकताओं के लिए झुकते हैं और फिट होते हैं। अपने जीवन में यह अब हमारी कल्पना की उपज नहीं है। फ्लेक्सिबल डिस्प्ले technology में नवीनतम प्रगति के लिए धन्यवाद, फोल्डेबल स्मार्टफोन का युग। गोलियां हमारे ऊपर आ गई हैं। ये उपकरण सिर्फ एक नवीनता से अधिक हैं, वे मानव सरलता का एक प्रमाण है जिसका प्रतीक है नवाचार का अथक प्रयास। एक पूर्ण आकार के टैबलेट की कल्पना करें जो बड़े करीने से जेब के आकार के स्मार्टफोन में फोल्ड हो जाता है। यह एक टू इन वन समाधान है जो सुविधा और बहुमुखी प्रतिभा का वादा करता है। लेकिन इन फोल्डेबल गैजेट्स के संभावित लाभ क्या हैं? एक के लिए वे एक बड़ी स्क्रीन अचल संपत्ति प्रदान करते हैं जो सामग्री की खपत के लिए एक वरदान है और कार्य। आप वीडियो देख सकते हैं, दस्तावेज संपादित कर सकते हैं या बड़े डिस्प्ले पर गेम खेल सकते हैं। और जब आप काम पूरा कर लें तो बस इसे एक कॉम्पैक्ट रूप में वापस मोड़ें।
हालाँकि, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं।
The primary.
फोल्डेबल तकनीक के साथ चिंता स्थायित्व है। इन उपकरणों को लगातार झुकने के अधीन किया जाता है और यह संभावित रूप से उनके जीवनकाल को प्रभावित कर सकता है। इसके अलावा, वे आमतौर पर अपने गैर फोल्डेबल समकक्षों की तुलना में अधिक महंगे होते हैं, जो पोज दे सकते हैं। व्यापक रूप से अपनाने में बाधा। इन चुनौतियों के बावजूद, फोल्डेबल स्मार्टफोन और टैबलेट का भविष्य आशाजनक दिखता है। जैसे जैसे प्रौद्योगिकी प्रगति और विनिर्माण प्रक्रियाओं में सुधार होता है, हम इन गैजेट्स के बनने की उम्मीद कर सकते हैं। मजबूत और सस्ती। आखिरकार, क्या अनुकूलनशीलता विकास की कुंजी नहीं है? फोल्डेबल स्मार्टफोन और टैबलेट को फिर से परिभाषित कर रहे हैं। हम पोर्टेबल मानते हैं। ये तो सिर्फ शुरुआत है। भविष्य में असीम संभावनाएं हैं और हम सवारी के लिए यहाँ हैं। तो देखते रहें क्योंकि हम गैजेट्स के भविष्य को उजागर करना जारी रखते हैं। क्या होगा अगर आपके आसपास की दुनिया को चश्मे की एक साधारण जोड़ी के साथ बढ़ाया जा सकता है? अब हम अपना रास्ता बदलते हैं। संवर्धित के क्षेत्र में वास्तविकता या एआर चश्मा, एक भविष्य का गैजेट जो दुनिया की हमारी धारणा को फिर से परिभाषित करने का वादा करता है। उनके मूल में अर्कनसिस चश्मा भौतिक और डिजिटल का मिश्रण है, एक अवधारणा जो हो सकती है सीधे एक science फाई फिल्म से बाहर, लेकिन तेजी से एक वास्तविकता बन रहा है। ये चश्मे हमारे वास्तविक दुनिया के दृश्य पर डिजिटल जानकारी को खत्म करके काम करते हैं। कल्पना कीजिए कि आप एक सड़क पर चलते हैं और भोजनालयों के पास से गुजरते समय रेस्तरां की समीक्षा देखते हैं, या एक विदेशी भाषा वार्तालाप के दौरान आपकी आंखों के सामने वास्तविक समय अनुवाद। ये सभी और अधिक एआर चश्मे के वादे हैं। लेकिन वे कैसे काम करते हैं? जादू सॉफ्टवेयर में निहित है जो सेंसर से डेटा की व्याख्या करता है और एक्सेलेरोमीटर। ये सॉफ्टवेयर पहचानता है कि आप क्या देख रहे हैं और फिर प्रासंगिक डिजिटल जानकारी प्रस्तुत करता है। भौतिक और डिजिटल दुनिया का एक सहज मिश्रण। इस तकनीक के लिए संभावित अनुप्रयोग विशाल और विविध हैं। जटिल कार्यों के लिए इमर्सिव गेमिंग और हैंड्स ऑन प्रशिक्षण से लेकर नेविगेशन और पहुंच तक। विकलांग व्यक्तियों के लिए अर्कनसिस चश्मा हमारे दैनिक जीवन के कई पहलुओं में क्रांति ला सकता है, बदल सकता है। ऑगमेंटेड रियलिटी चश्मा। हमें किसी भी तकनीक की तरह चुनौतियों को दूर करना होगा, लेकिन एआर चश्मे की क्षमता को अनदेखा करने के लिए बहुत सम्मोहक है और वे अच्छी तरह से एक मुख्य गैजेट हो सकते हैं। हमारा भविष्य। आइए आज हमने जिन उल्लेखनीय गैजेट्स पर चर्चा की है उन्हें फिर से देखने के लिए कुछ समय लें। भविष्य के दायरे में प्रौद्योगिकी न केवल बढ़ रही है बल्कि विकसित हो रही है, एक अभिन्न अंग बन रही है हर गुजरते दिन के साथ हमारा जीवन। आज हमने जिन गैजेट्स को देखा है वे कोई अपवाद नहीं है। हमने एआई संचालित व्यक्तिगत सहायकों के साथ अपनी यात्रा शुरू की, डिजिटल दोस्त जो बनाने का वादा करते हैं। जीवन आसान है। अपने स्वयं के व्यक्तिगत सहायक की कल्पना करें जो आपकी प्राथमिकताओं, कार्यक्रमों को जानता है और यहाँ तक कि अनुमान भी लगा सकता है। जरूरतों। ये सिर्फ परिष्कृत सॉफ्टवेयर प्रोग्राम नहीं है, वे सीख रहे हैं, विकसित हो रहे हैं और अनुकूलन कर रहे हैं। वैयक्तिकृत अनुभव जो प्रौद्योगिकी के साथ हमारे इंटरैक्ट करने के तरीके को फिर से परिभाषित करने के लिए सेट है। इसके बाद हमने फोल्डेबल स्मार्टफोन और टैबलेट के साथ भविष्य का खुलासा किया। ये उपकरण सिर्फ एक नवीनता से अधिक हैं, वे मोबाइल प्रौद्योगिकी में अगली बड़ी छलांग का प्रतिनिधित्व करते हैं।
अपने अनुकूलनीय फॉर्म कारकों के साथ वे फोन और फोन के बीच एक सहज संक्रमण प्रदान करने का वादा करते हैं। उपयोगकर्ताओं को दोनों दुनिया का सर्वश्रेष्ठ प्रदान करता है। वे न केवल हमारे उपकरणों का उपयोग करने के तरीके को बदलने के लिए तैयार हैं, बल्कि हम उन्हें कैसे समझते हैं। और अंत में हम संवर्धित वास्तविकता चश्मे की एक जोड़ी पर फिसल गए, जिससे दोनों के बीच की रेखा धुंधली हो गई। दुनिया और हमारी अपनी। यह ऐसी तकनीक है जो न केवल हमारी वास्तविकता को बढ़ाती है, बल्कि इसे फिर से परिभाषित करने की क्षमता रखती है। गेमिंग से लेकर शिक्षा, डिजाइन से लेकर स्वास्थ्य देखभाल तक एआर चश्मे के अनुप्रयोग विविध हैं, परिवर्तनकारी हैं। इनमें से प्रत्येक गैजेट हमारे जीवन को गहन तरीके से बदलने की क्षमता रखता है। वे केवल कार्यों को आसान बनाने या मनोरंजन प्रदान करने के बारे में नहीं है, वे हमारे आकार को आकार देने के बारे में हैं। नई संभावनाओं का निर्माण करना और जो हमने सोचा था उसकी सीमाओं को आगे बढ़ाना। जैसा कि हम भविष्य की ओर देखते हैं, एक बात स्पष्ट है, गैजेट्स की दुनिया और भी अधिक बनने वाली है।